चलिए besan ki sabji बनाते हैं। besan ki sabji को तो कई प्रकार से बनाया जाता है, लेकिन आज हम थोड़ा सा अलग करके इसे बनाएंगे, जो कि दिखने में बहुत ही सुंदर और अलग दिखता है और खाने में उतना ही स्वादिष्ट बनता है, सभी को बहुत पसंद आता है। तो चलिए बिना देर करते हुए स्टार्ट करते हैं। हेलो फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने एक कप बेसन लिया है, जो कि मैंने मेजरिंग कप से नाप कर लिया है। और यहाँ पर अब मैं मसाले डाल दूँगी, आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, आधी छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर और आधी छोटी चम्मच धनिया पाउडर, थोड़ी सी धनिया, थोड़ी सी मिर्ची डालूंगी और आधी छोटी चम्मच अजवाइन डालूंगी और थोड़ा सा गरम मसाला। अब यहाँ पर बेसन और मसालों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे, ताकि बेसन में जो भी हमने धनिया, मिर्ची और भी मसाले डाले हैं वो अच्छे से बेसन में इवन। ने मेजरिंग का एक कप लिया है, जिसमें मैंने लगभग आधा कप पानी लिया है और बस थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर इसे मैंने गूँथ कर अच्छे से टाइट डो बना लिया है। एक बार में पानी न डालें, थोड़ा-थोड़ा करके पानी डालें, इससे डो अच्छे से बन जाता है। और यहाँ पर बस हम इसे टाइट डो बनाकर तैयार कर लेंगे। यहाँ पर जो मैंने आधा कप लगभग पानी लिया था ना, उसमें दो से तीन टेबल स्पून पानी बच गया था और उतने पानी में मेरा एक अच्छा टाइट डो बनकर तैयार हो गया था। और यहाँ पर मैंने डस्टिंग कर लिया है आटे से अच्छे से। अगर आप आटे से डस्टिंग कर लेंगे ना तो थोड़ा बहुत अगर डो गीला भी होगा तो वो चिपकेगा नहीं। और यहाँ पर मैंने डो को दो भाग में डिवाइड कर लिया है और इसकी दो लोइयाँ बना के तैयार कर ली है। अब एक एक करके हम इसे बेल लेंगे। यहाँ पर इसे अच्छे से मैंने गोल शेप दे दिया है और उसके बाद इसे अच्छे से बेल लिया है। इसे हमें गोल बेल लेना है। इसे घुमा घुमा कर और पलटी पलटी करके अच्छे से बेल ले, ताकि बेलते समय नीचे से चिपके ना। और थोड़ा थोड़ा आटा डस्ट करके, ज़्यादा नहीं, बस थोड़ा थोड़ा डस्ट करना है, जिससे क्या है बेलते समय जब इसमें प्रेशर पड़ेगा तो ना ही तो ये नीचे से चिपके और ना ही तो टूटे। बस हम इसे अच्छे से गोल बेल लेंगे और ना ही तो इसे ज़्यादा पतला और ना ही तो ज़्यादा मोटा रखें। जो पराठे हम बनाते हैं ना, पराठे के जैसा बस इसका थिकनेस हमें रखना है। तो यहाँ पर मैंने चाकू की सहायता से इसे कट कर लिया है। आप चाहे तो पिज़्ज़ा कटर से भी कट कर सकते हैं, ये बहुत ही आसानी से कट जाता है। और बस मैंने इसे पिज़्ज़ा को जैसे काटते हैं ना, वैसे ही मैंने इसे कोनों से बराबर बराबर काट दिया है। और बस यहाँ पर हम इसे फोल्ड करेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने इसे फोल्ड किया है, बहुत ही आसानी से फोल्ड हो जाता है, बिल्कुल चिपकता नहीं है। और बस थोड़ा सा पानी इसके लास्ट वाले पोर्शन में हम लगाएंगे और बस इसे फोल्ड करके इसे चिपका लेंगे। तो बहुत ही सुंदर शेप इस बनकर ये तैयार है, बहुत ही सुंदर दिखता है और अलग भी दिखता है। और यहाँ पर गर्म पानी करके मैंने पहले से ही तैयार रखा है और हम इसमें अब डाल देंगे। और इस बात का ध्यान रखें, गर्म पानी है तो बहुत ही सावधानी से आप इसमें डालें, नहीं तो छिटक भी सकता है। और बस इसे एक बार चम्मच चला लें ताकि नीचे जो भी चिपका हो वो ऊपर अच्छे से आ जाए। और बस इसे हम पकने के लिए लग जाता है। इसे निकाल के आप चेक भी कर सकते हैं। तो बस यहाँ पर ये बनकर तैयार है। तो अब मैं इसे बाहर निकाल लूँगी। सारे पीसेस को मैंने ऐसे ही स्ट्रेनर से छान कर अच्छे से बाहर निकाल लिया है।
और अब हम यहाँ पर ग्रेवी बनाने की तैयारी में चलेंगे। तो चलिए हम यहाँ पर पैन गरम कर लेंगे। पैन गर्म होते ही यहाँ पर मैंने तीन बड़े चम्मच तेल डाला है। तेल के गर्म होते ही यहाँ पर दो तेज पत्ता, आधी छोटी चम्मच जीरा डाला है। जीरा अच्छे से तड़क जाए तो यहाँ पर एक मीडियम साइज़ अनियन डाला है, वो भी बारीक कटा हुआ। दो से तीन हरी मिर्चों को भी मैंने बारीक कट करके डाल दिया है। आप चाहे तो सूखी हुई लाल मिर्च भी डाल सकते हैं, बस ध्यान रहे कि सूखी हुई लाल मिर्च को आप जब मैंने जीरा डाला था उस टाइम आप तड़के में डाल दें, उससे भी बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा। और यहाँ पर अब थोड़ा सा फ्राई करने के बाद मैंने यहाँ पर एक बड़ा चम्मच भर के जिंजर गार्लिक का पेस्ट डाल दिया है। जब तक इसका कच्चापन न चला जाए, इसका स्मेल जब तक न चला जाए, तब तक हम इसे सौटे कर लेंगे। और इसको सौटे करने के बाद यहाँ पर मैंने तीन से चार मीडियम साइज़ के टमाटर लिए हैं, जिसे मैंने पीस लिया है। आप चाहे तो ग्रेट करके भी ले सकते हैं, काट भी सकते हैं, दोनों में ही अच्छे से पक जाएगा। और इसे मैंने डालकर चम्मच से अच्छे से मिक्स कर लिया है। और इसके बाद हम इसे इसे ऐसे ही पकने के लिए थोड़ा देर हम छोड़ देंगे और आगे हम मसाले डालने की तैयारी कर लेंगे। आधी छोटी चम्मच हल्दी, आधी छोटी चम्मच मिर्च पाउडर और एक छोटी चम्मच धनिया का पाउडर और एक छोटी चम्मच काश्मीरी रेड चिली पाउडर, स्वाद अनुसार नमक डाल दें और थोड़ा सा कसूरी मेथी यहाँ पर डाल दें और बस इसे हम मिक्स कर लेंगे। अच्छे से मिक्स करें और अच्छे से भूने मसालों को, तभी जो ग्रेवी है उसका कलर और उसका टेस्ट नहीं डाला है और अच्छे से मिक्स करते हुए इसे भून लिया है ताकि जो मसाले हैं ना वो तले से ना लगे। पानी डाल डाल कर जब हम इसे पकाते हैं ना तो मसाला और भी अच्छे से पकता है। और अब हम इसे थोड़े देर के लिए यहाँ पर ढक कर छोड़ देंगे। ढक के इसे पकाएंगे ना तो टमाटर भी जल्दी पक जाते हैं। और बस यहाँ पर ये बनकर तैयार है। तो अब हम यहाँ पर ग्रेवी के लिए पानी डाल देंगे। यहाँ पर मैंने आधा कप पानी लिया है और पानी आप अपने अकॉर्डिंग आप रख सकते हैं। अगर आपको ज़्यादा ग्रेवी चाहिए तो ज़्यादा पानी डालें, कम ग्रेवी चाहिए तो आप कम पानी डालें। और बस हम इसे अब अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और अगर आपको नमक कम लगे ना तो आप इसी टाइम पर आप इसमें नमक भी डाल सकते हैं। और यहाँ पर मुझे ग्रेवी के लिए पानी कम लग रहा था तो मैंने आधा कप लगभग पानी और डाला है और इसे अच्छे से मिक्स कर दिया है। और इसके हम उबाल आने का वेट करेंगे। जैसे ही इसमें एक अच्छा सा उबाल आ जाएगा तो हमने जो बेसन का जो फोल्ड करके बनाया है उसे हम इसमें पूरा पलट देंगे। चम्मच बहुत आराम से चलाएं, नहीं तो इसका शेप ख़राब हो सकता है। और बस इसे थोड़ी देर के लिए पकने के लिए हम छोड़ देंगे। और इस पूरी सब्ज़ी को बनाने के लिए मुझे प्रिपरेशन करने में 10 मिनट लगा और सब्ज़ी को बनाकर तैयार करने में मुझे 30 मिनट का समय लगा। तो लगभग 40 मिनट में ये सब्ज़ी बनकर तैयार हो गई। और इसका लुक, इसका टेक्सचर देखिए कितना सुंदर दिख रहा है और खाने में भी उतना ही स्वादिष्ट था। और अगर ये वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो बनाओ, खाओ, एंजॉय करो। Tata, bye bye.